दस साल लाठियां बरसाई, अब हाथ जोड़कर बीजेपी वोट मांग रही, पिंजौर कालका में बोले कांग्रेस विधायक प्रदीप चौधरी। बीजेपी ने 10 साल में सिर्फ लोगों पर लाठियां बरसाई, सरपंच, किसान, कर्मचारी, बेरोजगार किसी को नहीं बख्शा और हाथ जोड़कर जनता से बीजेपी वोट मांग रही है, जबकि जनता उनके हर जुल्म को याद करके बैठी है। ये शब्द कालका से कांग्रेस प्रत्याशी प्रदीप चौधरी ने खोखरा गांव, नवागांव, नवानगर, कोना, रामपुर जंगी, खेड़ावाली और कालका और पिंजौर में कई स्थानों पर चुनाव प्रचार के दौरान वोट मांगते हुए कहे। इससे पहले नवानगर गांव, रामपुर जंगी, कालका और सुबह उनके आवास पर काफ़ी लोगों ने कांग्रेस पार्टी ज्वाइन की। इस मौके पर कांग्रेस प्रत्याशी प्रदीप चौधरी ने ग्रामीणों को संबोधित करते हुए कहा कि कांग्रेस पार्टी की जो सात गारंटियां हैं वो पूरी होंगी और जिसका जनता को भरपूर लाभ मिलेगा। उनमें हर वर्ग का ध्यान रखा गया है। उन्होंने कहा कि प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है और हम लोगों के काम करेंगे क्योंकि हमें जनता की हर गंभीर समस्या का पता है। उन्होंने कहा कि लावारिस पशु लगातार लोगों को घायल कर रहे हैं, लेकिन नगर परिषद और पंचायत डिपार्टमेंट लावारिस पशुओं को खासकर सड़कों, बाजार और रिहायशी क्षेत्रों से हटा नहीं पा रही। उन्होंने कहा कि डेंगू भी लगातार पांव पसार रहा है, जिसकी रोकथाम के लिए भी कोई मजबूत व्यवस्था बनानी चाहिए थी, जो नहीं बनाई जा रही। लोगों को नज़दीक में सरकारी हेल्थ व्यवस्था मुहैया करवाई जाए। कांग्रेस प्रत्याशी प्रदीप चौधरी ने कहा कि बीजेपी के लोग आचार संहिता का मजाक बना रहे हैं, जगह जगह होर्डिंग लगा रहे हैं, जबकि उन्हें उतारा भी नहीं जा रहा। इस मौके पर कांग्रेस के कार्यकर्ता अब अपनी टीम बनाकर गांव, कस्बों और वार्डों में घर घर जाकर चुनाव प्रचार कर प्रदीप चौधरी के लिए वोट मांग रहे हैं। इस मौके पर सभी इसी प्रकार से हर मतदाता तक पहुंचकर उनसे वोट मांगे। वहीं दूसरी ओर कालका विधायक प्रदीप चौधरी के सुपुत्र अमन चौधरी ने रायपुररानी के गांव रहना, हिमशिका और सूरजपुर में आयोजित खेल आयोजन में जाकर खिलाड़ियों का हौसला भी बढ़ाया।